इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग CHSL 2022 के लिए जिसका वेकेंसी चार्ट SSC ने आज रिलीस किया है तो जो कुछ पॉइंट इसमें हम कवर करेंगे उसमें पहला होगा आपका कि कि जो लोग अभी CHSL 2022 में पोस्टल असिस्टेंट यानि पी ऐसे की पोस्ट पर सेलेक्ट हुए या उनका सेलेक्शन नहीं हुआ या फिर 2400 ग्रेट पे की पोस्ट मिल गई है और लोकेशन में इसू फसेगा उनके लिए बहुत इंपोर्टेंट है इस वेकेंसी पर फोकस करन क्या होता है मैक्सिमम अपना एफर्ट सीजल की पोस्ट पर लगा देते हैं और आपको पताएं कि सबसे ज़्यादा मैटर इस टाइम पर लोकेशन में आपका बहुत ज़्यादा रोल इंपोर्टेंट प्ले कर रहा है इस टाइम पर तो इसलिए इसको आप बिल्कुल भी इ से अगर आप कंपेर करोगे तो चीज़े आपको कुछ पॉजिटिव निकल के आएंगी आगे बढ़ने से पहले देखो अगर आप सी एचसल में सेलेक्टेड हो और मेंस का एक्जाम जो अभी जून में स्रेडूल है उसके लिए जा रहे हैं तो अगरवाल पॉप्लिकेशन कि क्या कुछ इसके अंदर इंकलूड करा गया है तो हर एक चीज़ को चैप्टर वाइस डाला गया है जैसा अगर मैं बात करो इंग्लिश के लिए चैप्टर वाइस इसमिक किया हुए एरर को कम से कम रखा गया है सलूशन आपको इसी के नीचे मिल जाएगा होगे तो आपके सारी स्लूशन जो आपको मिलेंगे वह आपको काफी हेल्प करने वाले एक बार मैं आपको बता देता हूं कि मैं बता दो टॉपिक बाइस बता दो एक बार सका रिव्यू देदू तो नैंटी नैंटी नाइन से लेकर कि 2022 तक के जितने भी कुश्चिंस पे कम से कम है बिल्कुल भी एर नहीं रखा गया है जो सॉलूशन बताया गया है मतलब सौर्ट रिक से बताया गया जाकि टाइम नहीं लगे आपको रीजनिंग के बात कर लो तो प्रिभी प्रिवेश की जितने भी सवाल आये हैं वहीं कुछ भी अपने तरफ से नया एड नही आया यह कर गया है और आपको पता है स्वाला अरहे है जिसमें सबसे ज्यादा गलतिया हो रही है उसको खासस ड्लाला गया है इसको साहलूशन को आसान में निए तकि ताकि आपके वहां गलती ना हो क्योंकि silly mistakes आपके वहीं होते हैं reasoning की book को इससे आप से design किया गया है focus किया जारे इस book में कि जो अभी changes हो रहे है frequent changes हो रहे है SSE के द्वारा उसको पूरा cover किया जाए GK वाला part जो उसको separate कर दिया गया है static वाला part current affairs वाला part भी cover कर पाएं तो अगर आपको लेना है book तो description में लिंक दिया हुआ आप वहां से ले सकते है flip card margin पे भी link है इसका description box में डाला गया है वहां से भी आप इसका ले सकते है और कोई भी इसका feedback देना चाहोगे तो आप मुझे comment में डाल सकते हो या फिर वाट्सप नमबर बता सकते हो बात करते हैं हम लोग आगे वर वेकेंसी चार्ट का इसके लिए उसके खास बाद ध्यान सुनेगा कि इन में से कई सारे मिनिस्ट्री ऐसी है जो दिल्ली पोस्टिंग रहती है वह जब मैं पोस्ट प्रेफरेंस कवर करूंगा जो मैं हर बार कवर करता हूं तो आपको मैं बताऊंगा और अभी से आप इवाद ध्यान कियेगा क कि मैकसिमम कैंडिडेट की चाहा रहती है दिल्ली के लिए दिल्ली के कैंडिडेट बहुत सारे राजस्थान के कैंडिडेट बहुत सारे हैं उसके लबाए यूपी के बिहार के कई सारे कैंडिडेट वहीं रुक के ही अपनी जॉब कंटिन्यू या पढ़ाई कंटिन्यू क कि यह होते हैं तो उनको दिल्ली में दिक्कत नहीं होती तो maximum डिमांड दिल्ली के रहती है और आपको मिल जाएंगी बहुत सारी पोस्टि जो दिल्ली पोस्टिंग दे जाएगी दूसरी खास बात यह है अगर आप अगर आपको पी ऐसे मिला हुए आपको पता है पी ऐसे में पब्लिक दिल्ली होती है और आपको पता है कि पोस्टिंग जैट सेटी के अंदर होती और आप जो पांच दिन का वर्खेंगे तो अपने आप चीजों को प्लान करके रख पाते हो रही इस बड़ा इंपोर्टेंट रहता है अगर आप पी ऐसे की बात करो तो यार वहाँ पर पब्लिक दिल्ली रहता है तो मूर ठोड़ा ओफ रहता है जहां पर भी पब्लिक द को रिलाक्स होना चाहिए और आपकी मतलब जॉब भी सही कंटीनी होते रहे वर्कलोड की बात करें तो यह एलडी सी के इंदर बहुत कम लोड वर्कलोड होता है पूरे दिन की बात करें तो हम एक घंटा दो एक बर यह को आपको पी ऐसे में वर्कलोड मिल जाएगा पी ऐस सही है कि आपको काफी ज़्यादा यहां पर अच्छा इंवार्मेंट मिलता है लडी सी के अंदर रहता है और फाइल से रिलेटर कोई responsibility नहीं रहती आपके signing authority नहीं रहती फाइल का management रहता है और higher authority जो रहती हुँ बहुत सारी चीज़े अपने खुद अपने end पर ही solve कर लेती है LDC तक बात आती नहीं है रहेट लेटर वेटर टाइप करवाना हो करवा लिए फाइल ढूंडवाना हो ढूंडवा लिए बाग के ऐसा कुछ बहुत जादा नहीं रहता है जो आल इंडिया बेस देखो LDC उसमें बहुत सारी LDC आपको ऐसी मिलेंगी जो आल इंडिया है मैं बताऊंगा आपको कौन इसमें आपकी और पोस्टिंग के चांसी रहेंगे तो उन में आपको अपना मिलने के भी पॉसिबिल्टी रहती है तो यह भी फाइदा है कि आप अपना ले सकते हो स्टेट भी ले सकते हुआ जरूरी निए दिल्ली आप चाह रहे हो तो जिसे आगर आप को बताऊंगा मैं आपको श्टार्ट करेंगा चैनल को सब्सक्राइब करेंगे रखेंगा डी वी तक हम चीजें आप तक लेकि आएंगे तो को पूस्टिंग हर स्टेट के कैपटल में म दिक्कत आती है जो बड़े शेहरों के कैंडिडेट होते हैं एड़ेस्ट करना बहुत मुश्कुर होता है लेकिन आपको जो भी LDC की पोस्ट मिलेगी वह हर स्टेट के राजदानी में ही रहती है तो यह बड़ा प्लस पोइट है पोस्ट की बात करें दो को यह पोस्ट जो है पांच से पोस्ट पोस्ट इंदर ओफरे था अपका पांच दिन्हें मिनिस्ट्र ऑफ डिफेंस के अंदर काम करते हो तो कैंटीन का आपको मिल जाता है Ministry of Defense का आपको logo, card बहुत काम आता आपका और transfer आपकी नहीं, lifetime आपका वहीं रहता है कुछ regional office का रहता है लेकिन अभी आप दिल्ली का लेके चलिए दूसरी बात यह देखे कि थोड़ा problem है यहाँ पर जिसे smartphone अलाओ नहीं है उसके अलाओ थोड़ा सा office के अंदर decorum वाली बात रहती जहाँ डिफेंस है वहाँ अनुशारसन वहाँ पर थोड़ा सा strictness रहता है वो इसके negative है लेकिन overall दिखा जाए तो यह post फिर भी popular post बनी रहती है LDC के बात करें तो प्रण्टूर्लर जनल ओफ अकाउंट CGA की वेकेंसी ठीठाग रहती है अच्छी quantity में वेकेंसी है वेकेंसी इसकी जितनी भी है इसमें maximum posting 80-90% पोस्ट है आपको जो LDC की है वो आपको दिल्ली देखे जाएगी और मैं बता रहा हूँ कि दिल्ली की बहुत demand रहती है जो लोग सुन पा रहे होगे आप इस बात को मैसूस कर पा रहे होगे तो CGA इस list में आता है इसमें आपका एक S.A.S. का exam भी होता है जब आप इसमें आ जाओगे तो LDC के बाद आप Junior Accountant की पोस्ट पर तीन साल के बाद आप वो सकते हो S.A.S. क्लिर करने के बाद, Part 1 क्लिर करने के बाद, प्रमोशन इसमें अच्छे हैं आपके और Ministry साब की सारी अच्छी है CGA के अंदर, तो ये पोस्ट आपको दिल्ले के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है CGA की बात कर ले, CGA आपका All India Posting रहती है, North के chances थोड़े कम है, maximum chances मुंबई, पुने, बैंगलूर के हैं लेकिन ट्रांसफर खुला हुआ है, इसके अंदर ट्रांसफर आपके तीन साल के बाद हो जाएगा, SAS का एक्जाम जो इसमें मैंने बताया है, इसमें दो साल के सर्विस करने के बाद, प्रोबेशन करने के बाद, आप SAS के लिए बैठते हो, इसमें अगर आप Part 1, पहला SAS में उसके बाद आप जैसे ही दो साल के सर्विस करोगे, तो 4800 ग्रेट पे के लिए फिर आप इलिजबल हो जाते हो, यानि कि डबल यो के लिए, तो आप अगर सही से सब कुछ रहता है, अगर टाइम पर एक्जाम होते है, साथ-ाथ साल में मैक्सिमम लोग देखा है मैंने, कि बन जाते है, LDC से डबल यो, जो कि इतनी जल्दी किसी लोग रेट पे से 4800 गैजेटेट ऑफिसर की पोस्ट पर जाना एक बहुत बड़ी बात रहती है, इलेक्शन कमिशन डिबार्टमेंट की फेस बैल्यू बहुत जादा है, चुनाव आयोग की दिल्ली पोस्टिंग मिल जाती है, आपको, अगर एलेक्शन के टाइम पिरिट को छोड़ दे जाए तो नॉर्मल वर्किंग आहर है, आपको पढ़ाई के लिए टाइम मिल जाएगा, आप दिल्ली में हो तो आपको वैसे भी कन्वेनियंस का और बागी रहने मेने का मैनेज बिच्चे कर लेते हैं, नौर्थ इंडियन को दिल्ली में दिक्कत नहीं आती है, क्योंकि वहाँ पर मैट्रो का कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, आप कहीं एक होने से दुजरी कोने तक मैट्रो से एगंटे के अंदर ट करते हो, लोकेशन कहा मिलता है, अभी जो नए कैंडिट भरती हो रहा है, उसमें दिल्ली के अलावा रीजनल ओफिस में भी कैंडिट को रखा जा रहा है, लेकिन इसमें ये खास बात है कि दो या तीन साल के बाद आपको फिर से वापस दिल्ली बुला लिया जाएगा, दि कर लेंके, तो वो कुछ साल के लिए, साल, दो, साल के लिए, छे महीने के लिए, इस डेपार्ट्म को जोईन करके बस देखना चाहते है, इसका वर्किंग कलचर कैसा है, तो उस पॉइंट ओफ व्यू से भी आप डेपार्ट्म को जोईन करके देख सकते हो, बहुत कारता सा अब्याद के आपका जिसके ओल इंडिया पोस्टिंग आपकी आपकी आपका तो पांच दिन का वर्किंग डिया है आपका और शटेड़ी के लिए टाइम आप मैंच कर सकते हो और transfer इसमें available है, transfer भी आपका हो जाएगा Director General of Health Service Ministry of Health के अंदर आता है इसमें सबसे खास बात ही होता है कि आपका cashless medical बनता है यानि कि बागी जो आप government job जो भी join करेंगे उसमें CGHS का card बनता है तो पहले आप पैसे देते हैं उसके अपने department को medical का जो bill होता है आपका बिना पैसे का cashless treatment होता है आज की date में बिमारी सबकी घर में लगा हुआ और इस टाइम पर medical health वाला ही सबसे ज़्यादा इंपोर्टन तो इसलिए department की जो face value काफी अची है इस टाइम पर और रही बात location all India इसकी posting रहती है state wise vacancy में आपको avail करा दूँगा कहाँ कहाँ पर vacancies है इसकी और आप इसको fill करके ले सकते हो military engineering service के अंदर UDC LDC की post आई है अभी UDC की post CGL 2022 में आई हुती military engineering service की command के दुरू जैसे आपका CGDA है जहां CGDA का offices आपको मिलेंगे वहाँ वहाँ आपको MAS का office मिल जाएगा all India में offices है आपके और सबसे खास बात है ministry of defense के अंदर काम करने को मिलते है तो वही canteen card staff quarter available हो जाता आपको रहने के लिए टिकत नहीं आती है MAS का main काम ही रहता है कि जो quarter वगरह है जो can't area में जहां army रहती है उनका maintenance बगरह करने का तो ठीक है बाकी रही बात departmental exam इसके अंदर भी है लेकिन अगर हम बात करें पढ़ाई का कुछ offices यहां पर भी अच्छे जहां पर आपको पढ़ाई का time मिल जाएगा कोई भी problem नहीं आएगी आपको study करने में और आप आके continue कर सकते हो तो यह जो कुछ पोस्टे मैंने बताई है इसके अलाव बाकी जो पोस्टे उनमें भी अच्छा है लेकिन यह दिल्ली और जो demanding पोस्टे है अभी जिनकी वेकेंसी भी अच्छी आज़ी है उसकी हम बात करेंगे आपकी कौन से टॉप पोस्ट एक बर आप लिखे comment section के अंदर बताईए मुझ कर दूँगा document verification पूरी process हर बार के तरह आप तक पहुंचेगी चीज़े statewide विकेंसी पहुंचेगी golden book जो popular है हर बार के लिए